Hello everyone, good afternoon and welcome to Defence Adda 247 and सभी को रिपब्लिक डे की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy Republic Day to all. तो आज जैसा कि आप लोगों को पता है हमारा Republic Day Special चल रहा है और सभी फैकल्टीज drafting committee के जितने भी मेंबर्स थे उनके बारे में, जो इंपॉर्टेंट मेंबर्स थे, मेंबर्स तो बहुत सारे थे बट जो इंपॉर्टेंट मेंबर्स थे उनके बारे में, उनकी बायोग्राफी के बारे में आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहे हैं और आपको कोई नॉलेज दे रहे हैं। अब जैसा कि आप लोगों को पता है कि मैं एक मैथ्स फैकल्टी हूँ, मैं मैथमेटिक्स पढ़ाता हूँ, बट now आज मैंने जिनका बायोग्राफी के बारे में पढ़ा और मैंने जिनके बारे में सीखा उनके बारे में आप लोगों ने नाम तो सुना होगा और काफ़ी कुछ आप लोग जानते भी होंगे, लाइक धारा 370 जो अभी जस्ट हटाई गई है, है ना, कश्मीर मुद्दे पे। तो आप लोगों को पता ही है आर्टिकल 370 जो है वो किसने फ्रेम किया था, किसने बनाया था। तो उनका नाम था गोपाला स्वामी अयंगर, नरसिम्हा गोपाला स्वामी अयंगर, जो एक तमिलनाडु के रहने वाले व्यक्ति थे और एक drafting committee के मेंबर भी रहे हैं और हमारे भीमराव अंबेडकर साहब जी के साथ इन्होंने काम भी किया है और एक पार्ट में भी रहे हैं, ठीक है। तो आज हम इनके बारे में कुछ स्पेशल चीज़ें डिस्कस करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगा सभी लोग आज रिपब्लिक डे सेलिब्रेट करेंगे हमारे साथ और सेशन को शेयर करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाएंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये बात बताएंगे, ठीक है। सो let's start, शुरू करते हैं हमारा आज का सेशन। बोलो हाँ या ना। और आज Republic Day Special में आज हम लोग जो है एक इंटरव्यू सेशन हमने कर्नल संजीत सिरोही जी के साथ लिया था, तो 2 बजे हम उसको भी अपलोड कर रहे हैं आप लोगों के लिए, तो वो भी आप लोगों को देखना है, जिसमें आपके जो बहुत सारे सवाल रहते हैं ना, मेरे से लेकर पूछते रहते हो कि सर आ, आ, क्या कहते हैं कि हमें डाउट रहता है एसएसबी में क्या होता है, हमें क्या करना चाहिए, किस तरीके से प्रिपरेशन करनी चाहिए, बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में चलती रहती है। तो उन सभी चीज़ों को लेकर मैंने उनसे डिस्कशन किया था और मेरे बहुत सारे सवाल थे जो मैंने उनसे डिस्कस किए थे और पूछा भी था। तो I hope आप लोगों को वो सेशन बहुत पसंद आएगा जो 2 बजे आपको आपके यूट्यूब सेशन में मिल जाएगा, लाइव हो जाएगा वो, तो 2 बजे आप लोग उसको देख सकते हो, ठीक है ना। और साथ के साथ जो सेशन की पीडीएफ्स हैं वो शाम को 4 बजे कीर्ति मैम का एक सेशन चलेगा, हाईलाइट्स ऑफ रिपब्लिक डे। तो रिपब्लिक डे की जो हाईलाइट्स हैं वो कीर्ति मैम आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगी, तो वहां पर वो बताएंगे, ठीक है ना। तो ये 2 पॉइंट्स मैं फिर बोल रहा हूँ, एक तो कर्नल साहब का एक इंटरव्यू सेशन जिसमें हमने उनसे कई सारे सवाल किए एसएसबी से रिलेटेड, दूसरा जो आपके पीडीएफ्स वगैरह हैं वो आपको 4 पीएम कीर्ति मैम के जो सेशन है उनके हाईलाइट्स में आपको मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए तो let's start, शुरू करते हैं हमारा फिर आज का session without wasting any time. तो भाई N. Gopalaswami Ayyangar जी का जो drafting committee के सदस्य थे, आज उनकी अनटोल्ड स्टोरी मैं बता रहा हूँ।
तो इनकी अर्ली लाइफ, पुराना जीवन कैसा रहा है, तो Gopal Swami Ayyangar जो है वो 1882 में तंजौर में, मद्रास यानी कि तमिलनाडु का जो पार्ट है, तंजौर मद्रास में पैदा हुए थे। और उनकी जो पढ़ाई है वो वीजली स्कूल में, फिर बाद में प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास में उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। 1905 में उन्होंने मद्रास सिविल सर्विसेज और 1905 में उन्होंने मद्रास सिविल सर्विसेज ज्वाइन की और बहुत सारी पोस्ट जिसमें डेप्यूटी कलेक्टर और member of the board revenue भी वो रहे हैं। तो इनके ये प्रारंभिक जीवन की कहानियां हैं जो प्रारंभ में किस तरीके का जीवन उन्होंने व्यतीत किया। तो 1882 तंजौर में इनका जन्म हुआ था। इन्होंने अपनी पढ़ाई वीजली स्कूल में की, उसके बाद प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास में उन्होंने अपनी पढ़ाई की। 1905 में वो मद्रास के सिविल सर्विसेज में ऐड हुए, यानी कि ज्वाइन किया उन्होंने और बहुत सारी पोस्ट पर उन्होंने कंट्री को सर्व भी किया। उसके बाद member of board of revenue भी रहे हैं। Then after उनका जो इंडिपेंडेंस मूवमेंट में जो रोल रहा है, उन्होंने कंट्रीब्यूशन दिखाया ऑफ पॉलिटिक्स, उन्होंने पॉलिटिक्स को कंट्रीब्यूट किया और एज अ प्राइम मिनिस्टर उन्होंने कश्मीर, मेरी बात फिर से सुनना जो मैं बोल रहा हूं, as an prime minister, as the prime minister of Kashmir from 1937 to 1943, before independence की बात हो रही है, यानी कि इंडिपेंडेंस से पहले। सुनना मेरी बात को समझना, वो सारे सवाल के जवाब मैंने कनिका उनसे पूछे थे, उन्होंने दिए भी है, ठीक है ना, सो डोंट वरी। हाँ, वो जो आप बोल रहे हो ना वो सेम प्रोसेस है और सेम चीज मैं भी बोल रहा हूँ। तो उन्होंने वो बोला ना, अच्छा एक सेकंड जरा मुझे होल्ड कीजिएगा, इसको पढ़िएगा। हाँ, तो हम कह रहे थे उनका जो कंट्रीब्यूशन था पॉलिटिक्स में, उन्होंने अपना अपॉइंटमेंट लिया, सबसे पहला अपॉइंटमेंट उन्होंने कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर के तौर पे लिया है। और देन आफ्टर उसका जो टेन्योर था उनका, his tenure as the member of the council of states lasted from 1943 to 1947। उसके बाद वो मेंबर भी रहे हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स के, और उनका जो ड्यूरेशन रहा था 1943 से 1947, यानी कि हम इंडिपेंडेंस की बात कर रहे हैं। During which he was the chairman of the committee of for the Indianization of army. और, और भी बहुत कुछ है, डोंट वरी, आगे चल रहे हैं। अब उनका जो कंट्रीब्यूशन था constitution मेकिंग को लेकर, तो Ayyangar was a member of the constituent assembly and belong to the thirteenth member of drafting committee. जो 13 सदस्य थे उसमें से एक हमारे नरसिम्हा Gopal Swami Ayyangar जी भी रहे हैं, है ना।
तो एक मिनट का समय दीजिए आप हमें। हाँ, तो क्या कहते था, हाँ मैं ये कह रहा था कि तेरह मेंबर जो drafting committee के रहे थे जिन्होंने ड्राफ्ट किया था हमारे संविधान को यानी constitution को, उसमें तेरह मेंबर ये थे, उसमें से एक हमारे Gopal Swami Ayyangar जी भी रहे हैं, जिन्होंने बाद में आर्टिकल 370 को, अभी मैं आर्टिकल 370 पे एक पूरी कहानी सुनाऊँगा आप लोगों को अभी, वो पूरी कहानी क्या थी, आखिर आर्टिकल 370 बनाने के लिए क्यों बोला गया था और क्या कारण था। बी आर अंबेडकर जी ने, भीमराव अंबेडकर जी ने साफ मना कर दिया था कि वो आर्टिकल 370 नहीं बनाएँगे। आखिर क्या रीजंस थे उसके बारे में हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। He played a significant role in the shaping of the article which granted considerable autonomy to the state of Jammu and Kashmir, जिसने एक जम्मू और कश्मीर को एक ऑटोनॉमस स्टेट घोषित कर दिया था। आर्टिकल 370 की वजह से ऐसा हुआ था, जिसको बनाया है Gopal Swami Ayyangar जी ने, ठीक है। Then after उसके बाद उनके जो बाद में क्या कॉन्ट्रीब्यूशंस रही, जब इंडिपेंडेंस हो गई, हम देश हमारा आज़ाद हो गया, उन्होंने मिनिस्टर के तौर पर specific portfolio in Jawaharlal Nehru cabinet between 1947 to 1948। In 1948, 1948 में Iyengar headed the delegation that represented India at the United Nation. राजदूत बन के गए थे ये इंडिया को, यूनाइटेड नेशन में इन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया था in the persistent dispute over Kashmir. Kashmir पर जो डिस्प्यूट चल रहा था तो यूएन पर इस पर मुद्दा उठाया गया, जिसको रिप्रेजेंट करने के लिए डेलीगेशन पर गए हुए थे। Under his leadership at the minister of railways, ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज में भी ये मिनिस्टर रहे हैं, and transport from 1948 to 1952, 1948 से उन्नीस सौ बावन तक ये मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे में भी रहे हैं। The Indian railway experience remarkable growth and the development in service and equipments. The regrouping of the Indian railway into the six zonal system was his brainchild, leading to the railways reporting surplus earning at this time. ठीक है, तो इनके टाइम में रेलवे ने भी बहुत अच्छा काम किया था। अब हम बात करते हैं इनकी जो फाइनल पोस्ट थी, जब लास्ट में इनकी डेथ से पहले या इनके रिटायरमेंट से पहले जो भी था, तो इनकी जो फाइनल पोस्ट थी held by him was the defence minister 1952 से 1953, एक साल का ही इनका टेन्योर रहा था। In 1952 during his tenure as defence minister he was appointed India's representative in the ongoing negotiations and discussions on Kashmir at the Geneva talks. Geneva में जो ये डिस्प्यूट चल रहा था कश्मीर को लेकर, इस पर इन्होंने अपना नेगोशिएशन जो भी चल रहा था और डिस्कशन में ये रिप्रेजेंटेटिव रहे हैं, वहाँ जाके इनको इन्होंने समझाया है कि आखिर हमने कश्मीर के साथ जो भी मुद्दा चल रहा है, जो भी प्रॉब्लम चल रही है उसके बारे में।
आफ्टर that Iyengar जी जो है डाइड इन मद्रास और मद्रास में एक्सपायर हो गए on February 10 1953 at the age of 71। उसके बाद इंडियन एक्सप्रेस ने इसको आ, पास मतलब अपने अखबार में भी छापा था, यहाँ पे लिखा हुआ है, आप देख पा रहे होंगे, N G Ayyangar passes away, union defence minister, a pillar of government lost, says C R. ठीक है, तो ये तो इनकी एक अनटोल्ड स्टोरी थी। अब मैं आपको कुछ ऐसी चीज़ें बताने वाला हूँ कि आखिर आर्टिकल जो 370 था, आर्टिकल 370, 370 आर्टिकल जो था, वो उसमें आखिर क्या रीजंस थे और किसने बोला था आर्टिकल 370 बनाने के लिए कश्मीर के लिए, तो वो सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करते हैं इस पॉइंट पर। ठीक है, तो मैं आप लोगों को एक एक करके बताना चाहूँगा। पहले यार लेकिन एक बात नहीं समझ में आ रही है कि सेशन को आप लोग शेयर नहीं कर रहे हो यार, बिल्कुल भी, ऐसे कैसे काम चलेगा। आप सोचो मैथ्स का टीचर आपको जीएस के बारे में बता रहा है और उसके बाद रिस्पॉन्स क्या आ रहा है, कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है यार, ये कोई बात नहीं होती ना। हम्म, दिस इज नॉट गुड यार। तो प्लीज़ फटाफट जल्दी से करो, सेशन को शेयर कर लिया करो और सेशन को लाइक कर लिया करो। चलो अब मैं तुम्हें वो कहानी समझाता हूँ। The man trusted by Nehru to draft article 370 after Ambedkar refusal. Ambedkar ji ने मना कर दिया था नेहरू जी को साफ कि मैं आर्टिकल 370 नहीं बनाऊंगा, लेकिन नेहरू जी भी भाई टिके हुए थे कि नहीं मैं तो बनवा के मानूंगा। तो इसमें हुआ क्या, इस बीच में जब ये चल रहा था, द हमारे फादर ऑफ indian constitution जो बोले जाते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी, उन्होंने जब आर्टिकल 370 को ड्राफ्ट करने से मना कर दिया था, तो उसके बाद हुआ क्या कि प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू ने एक नया मेंबर लिया जिनका नाम था N. Gopalaswami Ayyangar. जब इन्होंने मना किया तो उनके पास कोई और चारा रहा नहीं, तो उन्होंने किसको बुलाया, N. Gopalaswami Ayyangar को बुलाया इस काम को करने के लिए। ठीक है ना। तो अब 1949 में प्राइम मिनिस्टर ने सीधा कश्मीर को, कश्मीर के जो लीडर थे शेख अब्दुल्ला जी को ये कंसल्ट किया कि वो अंबेडकर जी के साथ मिलकर एक ड्राफ्ट बनाए जो बहुत सूटेबल होगा कश्मीर के लिए। बट पहले ही जो हमारे भीमराव अंबेडकर जी थे उन्होंने साफ मना कर दिया था। तो उसके बाद सीधा टेम्प्रोरी प्रोविजन करके आर्टिकल 370 को एक टेम्पररी टेम्पररी प्रोविजन बोला गया जो कश्मीर का खुद का संविधान बनाने के लिए बोलता है और एक अलग झंडा रखने के लिए बोलता था। ठीक है ना। तो अंबेडकर जी को यह चीज पसंद नहीं थी कि भाई एक बात बताओ, जब देश एक है, जब देश एक ही है तो आखिर क्यों, आखिर क्यों ऐसा हो कि कश्मीर को एक अलग से constitution रखने को बोला जाए और उनको अलग से ये बोला जाए कि वो जो है अपना अलग एक झंडा ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें मना की थी। तब उसके बाद इन्होंने जो है अयंगर जी को बोला था कि यार तुम बनाओ, ये नहीं बना रहे हैं तो आप बनाओ। और फिर अब्दुल्ला जी और अयंगर जी ने 1949 में आर्टिकल 370 को बना दिया था। और as stated in the letter, और लेटर में एक ये लिख के भेजा कि Nehru was in the United State at this time. उस टाइम जब इन्होंने बना रहे थे और इसको लागू कर रहे थे तो जो जवाहरलाल नेहरू जी थे वो उस टाइम यूनाइटेड स्टेट्स में थे। अपने यूएस कांग्रेस को। बच्चों आवाज़ आ रही है क्या अब? पता नहीं अचानक से क्या हुआ, सिस्टम बंद हो गया था। तो मैं आप लोगों को बता रहा था गोपाला स्वामी अयंगर के बारे में। तो उन्होंने जो है 370 आर्टिकल बनाया, वो भी drafting committee के सदस्य रहे हैं और उन्होंने अब्दुल्ला शेख जी के साथ बनकर बनाया था नेहरू जी के कहने पर, जिसमें बी आर अंबेडकर जी ने साफ मना कर दिया था। तो हमारा सेशन आज के लिए इतना ही है और मेरे पास जितनी जानकारी थी मैंने आप लोगों को दे दी है, इससे ज़्यादा जानकारी मेरे पास अवेलेबल नहीं है। So thank you so much, अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं आपकी क्लासेस में। और हाँ, फिर बोलना चाहूँगा, दोपहर दो बजे हम ऐसे व्यक्ति से मिलाने वाले हैं जो तीन बार N D S S B fail हुए हैं, लेकिन फिर भी आज एक कर्नल के तौर पर रिटायर हुए थे, ठीक है ना। तो उनको इंटरव्यू को ज़रूर देखिएगा। जय हिंद एवरीवन, बाय। क्या है?